Hello दोस्तों, तो स्वागत है आपका अपने YouTube channel teaching learning में। तो आज हम डिफ्रेंशिएशन के रूल पढ़ने जा रहे हैं। पिछले लेक्चर में मैंने डिफ्रेंशिएशन के फॉर्मूले डिस्कस किए थे। अगर आपने वो वाला लेक्चर मेरा नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में वो लिंक दे दूँगा, आप जाके देख लीजिएगा। और जिसको वो फॉर्मूले याद हैं, चलिए ये लेक्चर शुरू करते हैं। तो डिफ्रेंशिएशन के क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम उसके फॉर्मूले को जान लें, उसके रूल को सीख लें। तो पहला रूल डिफ्रेंशिएशन का है कांस्टेंट रूल। पहला रूल है कांस्टेंट रूल। ये रूल ये कहता है कि अगर y equal to mu है तो हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो dy by dx is equal to d by dx of mu। तो इसमें ये जो m ये कांस्टेंट है, इस m के साथ कोई फंक्शन नहीं है, तो ये जो m है ये डिफ्रेंशिएशन से बाहर आ जाएगा। Dy by dx equal to m du by dx, ये हो जाएगा। ये है पहला रूल, कांस्टेंट रूल। चलिए क्वेश्चन से इसको समझते हैं। पहला question, y equal to 6 sin x। तो ये question y equal to 6 sin x, तो इसमें डिफ्रेंशिएट करेंगे dy by dx। ये जो 6 है ये तो कांस्टेंट है, तो जब हम dy by dx of 6 sin x करेंगे तो ये रूल के हिसाब से जो ये 6 है ये कांस्टेंट है, इसका कोई फंक्शन नहीं है, तो ये जो है बाहर आ जाएगा। तो 6 dy by dx of 6, 6 तो बाहर आ जाएगा, और dy by dx of, अब हम sin x करेंगे तो sin x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, cos x, तो 6 cos x ये आंसर हो जाएगा dy by dx।
चलिए अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। Y equal to 5/2 log x, ये भी सेम अप्रोच से ही करना है। 5/2 कांस्टेंट है तो dy by dx of 5/2 log x, तो ये कांस्टेंट है तो ये बाहर आ जाएगा, तो 5/2 d by dx of सिर्फ log x को अब हमें डिफ्रेंशिएट करना है with respect to x, x के रिस्पेक्ट में। तो 5/2 log x का क्या होता है 1 by x, 1 by x, तो 5/2x ही हो जाएगा इसका डिफ्रेंशिएशन। लेकिन अगर ये बोलता है डिफ्रेंशिएशन ऑफ 5/2 क्या होगा, तो ये 5/2 का डिफरेंस, ये 5/2 तो कांस्टेंट है 5/2, तो ये कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन हमेशा 0 होता है, तो इसका dy by dx होता है 0। अगर सिर्फ कांस्टेंट का हमसे पूछता कि डिफ्रेंशिएशन क्या होगा तो। Third question, y equal to 8 tan x, तो dy by dx of 8 tan x, तो 8 तो कांस्टेंट है तो 8 बाहर आ जाएगा, d by dx of tan x, tan x का sec square x, sec square x, तो ये हो जाएगा इसका डिफ्रेंशिएशन। कांस्टेंट को बाहर कर देना है और जो फंक्शन है उसका जो भी फॉर्मूला है उससे डिफ्रेंशिएट करना है। ये सिंपल सा फॉर्मूला है, पहला रूल यही है। तो ये फोर्थ क्वेश्चन करते हैं, y equal to 3 cos x, same approach से dy by dx, ये 3 तो बाहर ही आ जाएगा, कांस्टेंट बाहर आ जाता है, तो d by dx of cos x, इसका डिफ्रेंशिएशन माइनस 3 cos x का माइनस साइन एक्स, तो ये हो जाएगा इसका डिफ्रेंशिएशन। पांचवा क्वेश्चन, Y equal to pi cosec x, तो पाई कांस्टेंट है इसमें, dy by d x और पाई कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, dy by d x और cosec x, तो cosec x क्या होता है minus cosec x cot x, तो minus cosec x cot x, ये हो जाएगा differentiation. Sixth, y equal to 3 root x, अब इसका डिफ्रेंशिएशन करना है तो same approach, d y by d x of 3 constant है तो बाहर d y by d x of root x, root x का डिफ्रेंशिएशन होता है 1/2 रूट एक्स, तो 1/2 रूट एक्स ये आंसर हो जाएगा। तो आज हमने डिफ्रेंशिएशन का पहला रूल सीखा है, कांस्टेंट रूल। अब आने वाले लेक्चर में हम प्रोडक्ट रूल सीखेंगे और फिर एडिशन रूल। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। Thank you.